नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Teaching Exam Overload पे। आज के सेशन के अंतर्गत मैं NCERT EVS class 5th के चैप्टर 11, 12, 13 को कवर करूंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस है Ctet की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए एवं बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने के पहले हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का लेसन 11 है सुनीता अंतरिक्ष में। तो यहाँ पे जो जो मेन मेन पॉइंटेड है उसको मैंने हाईलाइट किया है, वही हमें पढ़ना है। तो पहला हाईलाइटेड पॉइंट को देखते हैं। तो पहला हाईलाइटेड पॉइंट है, हम जानते हैं कि वैज्ञानिक भी पृथ्वी के आकार की समझ बनाने के लिए जूझते रहते हैं। तो हम पहले से ही हमें पता है कि वैज्ञानिक भी पृथ्वी के आकार की समझ बनाने के लिए जूझते रहते हैं और इस उम्र के बच्चों के लिए भी पृथ्वी के आकार को समझना आसान नहीं होता। तो छोटे बच्चों को भी पृथ्वी के आकार को समझना आसान नहीं होता। बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए हमें कि पृथ्वी के आकार के बारे में अपनी सोच को बेझिझक व्यक्त करें। चलिए आगे देखते हैं। अगला पॉइंट है, बच्चों को कल्पना चावला और उनकी अंतरिक्ष यात्रा के बारे में बताया जा सकता है। शिक्षकों के लिए एक रोचक किताब how we found the earth is round by Isaac Asimov Longman, इसमें बताया है कि सदियों से अलग-अलग संस्कृतियों में इंसानों की पृथ्वी के बारे में क्या-क्या सोचा है। पते की बात यह है, आज भी बच्चों की कल्पना कई बार उन विचारों में सहज ही मेल खाती है। यह बात कि पृथ्वी पर ऊपर नीचे कुछ नहीं होता। भारत और अर्जेंटीना के लोग सापेक्ष एक दूसरे के उल्टे हो सकते हैं, कई बार बड़ों को भी चक्कर में डाल देती है। तो हमें बच्चों को कल्पना चावला उनकी अंतरिक्ष यात्रा के बारे में बताया जाना चाहिए। शिक्षकों के लिए एक रोचक किताब भी है, how we found the earth is round by Isaac Asimov Longman. इसमें बताया गया है सदियों से अलग-अलग संस्कृतियों और इंसानों के पृथ्वी के बारे में क्या-क्या सोचता है। पते की बात यह है कि आज भी बच्चों की कल्पना कई बार उन विचारों से सहज ही मेल खाती है। यह बात है कि पृथ्वी के ऊपर नीचे कुछ नहीं होता। तो भारत और अर्जेंटीना के लोग सापेक्ष एक दूसरे के उल्टे हो सकते हैं, कई बार बड़ों को भी चक्कर में डाल देती है। तो यहाँ से Ctet में बार बार प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के सापेक्ष उल्टा कौन सा देश है, तो अर्जेंटीना है। चलिए, सुनीता बताती हैं अंतरिक्ष की कुछ मज़ेदार बातें, आइए जानते हैं। हम एक जगह टिक कर तो बैठ ही नहीं सकते, यान में एक जगह दूसरी जगह तैरते हुए पहुंचते हैं। तो वह बोलती हैं कि हम एक जगह टिक कर तो बैठ नहीं सकते, यान में हमें एक से दूसरी जगह जाने के लिए तैरते हुए हम जाते हैं। पानी भी एक जगह टिका नहीं रहता, वह बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता रहता है। पता है, हाथ मुंह धोने के लिए हम तैरते बुलबुलों को पकड़कर कपड़ा गीला करते हैं और हाथ मुंह साफ करते हैं। वह खाना भी अजीब तरीके से खाना पड़ता है। सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता है जब हम सभी उड़ते हुए खाने वाले कमरे में खा जाते हैं और उड़ते हुए खाने के पैकेटों को पकड़ते हैं। अंतरिक्ष में मुझे कंघी करने की ज़रूरत नहीं रहती।
बाल हमेशा ही खड़े रहते हैं। चल ना पाना, हर समय तैरते रहना और हर काम अलग तरीके से करना या सब करने की आदत डालना आसान नहीं था। एक जगह टिककर काम करना हो तो अपने आप को बेल्ट से बांधो। कागज़ को भी ऐसे नहीं मोड़ सकते, उसे भी दीवार के साथ बांध कर रखो। अंतरिक्ष में रहना बहुत ही मज़ेदार था, लेकिन मुश्किल भी था। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, जब उन्होंने उड़ान भरी थी नौ बारह दो हज़ार छः को, ग्यारह बारह दो हज़ार छः को पाँव टिकते ही नहीं थे यान में। वह खाना कहाँ उड़ा जा रहा था, देखिए इसमें फिगर में दिखाया गया है। यान के बाहर सुनीता वाकई अंतरिक्ष में सोलह बारह छः को उतरी थी। आइए आगे और देखते हैं इनके बारे में। तो अंतरिक्ष में चीज़ें किस तरह व्यवहार करती हैं यह समझना बड़ों के लिए भी कठिन है। तो बच्चों को चित्रों की मदद से सवाल पूछने, चर्चा करने तथा कल्पना करने का मौका दें। दरअसल हम इतने आदी हो जाते हैं पृथ्वी द्वारा हर चीज़ को खींचते देख कि हम खिंचाव के बारे में सोचते ही हैं और कल्पना भी नहीं कर पाते कि उसके बिना क्या-क्या होता है। तो अंतरिक्ष में चीज़ें किस तरह व्यवहार करती हैं यह समझना बड़ों के लिए भी कठिन होता है। बच्चों को चित्रों की मदद कर मदद से सवाल पूछने और चर्चा करने तथा कल्पना करने का हमें पूरा मौका देना चाहिए, उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए। दरअसल हम इतने आदी हो जाते हैं कि पृथ्वी द्वारा हर चीज़ को खींचते देख कि हम खिंचाव के बारे में सोचते ही नहीं हैं और कल्पना भी नहीं कर पाते कि उसके बिना क्या-क्या होता होगा। चलिए आगे देखते हैं। सुनीता के अनुभव से पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के बारे में यहाँ केवल संकेत हैं, पर इस शब्द में अभी ज़रूरत नहीं है। हमें बच्चों की मदद करनी होगी, वे अपने रोज के अनुभव से पृथ्वी के खिंचाव का कुछ एहसास बना पाएँ। नन्हा कागज़ भी भारी सिक्के की आड़ में उसी के साथ गिरता है तो वाकई जादुई लगता है, क्योंकि आम जिंदगी में हल्के पत्ते या कागज़ को मंडराते हुए गिरते दिखते हैं। जब हवा उनकी चाल को धीरे करने में सफल होती है। चूहे हाथी के खेल का विज्ञान बच्चों को समझने की कतई अपेक्षा नहीं है, बस इन्हें कुछ एहसास हो जाए कि जो पत्थर घूम रहा है वह पृथ्वी के खिंचाव के खिलाफ हाथी को खींच पा रहा है, तो वह भी अपेक्षा से ज़्यादा है। वास्तव में अंतरिक्ष यान के पृथ्वी के गिर्द घूमने से ही सुनीता भी तो पृथ्वी के खिंचाव से मुक्त थी। चलिए आगे देखते हैं। आसमान को निहारने में बच्चों और बड़ों सभी को मजा आएगा। बच्चों को टूटते तारे उपग्रह में अंतर समझने में मदद चाहिए होगी। तारे अक्सर टिमटिमाते हैं। कोई चमकती चीज़ अगर तेज गति से चलती दिखे तो उपग्रह हो सकता है, टूटता तारा उल्कापिंड हो सकता है।
जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही जल जाता है। अगर हम रुचि दिखाएंगे तो बच्चों भी रात में आसमान को अवलोकन करते नई नई बातें सीखने के लिए प्रेरित होंगे। तो आसमान में निहारने से हमें बच्चों को और बड़ों को सभी को मज़ा आता है। बच्चों को टूटते तारे, तारे और उपग्रह में अंतर समझने में मदद चाहिए होगी। तारे अक्सर टिमटिमाते हैं। कोई चमकती चीज़ अगर तेज़ गति से चलती रहे तो वह उपग्रह हो सकता है। टूटता तारा उल्कापिंड वह होता है जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही जल जाती हो। अगर हम रुचि दिखाएंगे तो बच्चों भी रात में आसानी से अवलोकन करके नई नई बातें सीखने के लिए प्रेरित होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सुनीता जब पाँच साल की थी तो उन्होंने टीवी पर नील आर्मस्ट्रांग को चांद पर उतरते देखा। सन 1969 में नील आर्मस्ट्रांग चांद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। छोटी सुनीता उनसे बहुत प्रभावित हुई। सुनीता बताती हैं कि बचपन में उनके खेल कूद में बहुत दिलचस्पी थी। उन्होंने तैराकी खासतौर पर पसंद थी। पढ़ाई में वह कभी सबसे आगे नहीं रही। सुनीता बनना तो गोताखोर डाइवर चाहती थी, पर बन गई हेलीकॉप्टर पायलट। एक दिन उन्हें किसी अंतरिक्ष यात्री से पता चला कि वह आगे पढ़ाई करें तो अंतरिक्ष में जा सकती हैं। फिर क्या था, सुनीता ने डटकर आगे पढ़ाई की, ट्रेनिंग दी और अब वह अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली पहली महिला हैं। सुनीता कहती हैं कि जो चाहो वह हमेशा नहीं मिलता, लेकिन निराश नहीं होना चाहिए। जो भी काम करें उसे पूरे मन से करें तो कोई नए दरवाजे अपने आप खुलते जाते हैं। तो सुनीता से जब किसी बच्चे ने सवाल पूछा कि वह आगे क्या बनना चाहती हैं तो उन्होंने जवाब दिया स्कूल टीचर, ताकि वह बच्चों को समझा पाएँ कि विज्ञान और गणित कैसे ज़िंदगी से जुड़े होते हैं। तो यहाँ से जो आता है, सुनीता जब पाँच साल की थी उन्होंने टीवी पर नील आर्मस्ट्रांग को चांद पर उतरते देखा। सन 1969 में नील आर्मस्ट्रांग चांद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। छोटी सुनीता उनसे बहुत प्रभावित हुई थी। सुनीता बताती हैं कि बचपन में उनके खेल कूद में ज़्यादा रुचि थी और खास करके तैराकी में। पढ़ाई में वो ज़्यादा अच्छी नहीं थी। सुनीता बनना तो गोताखोर ड्राइवर बनना चाहती थी, लेकिन बन गई हेलीकॉप्टर पायलट। एक दिन उन्हें किसी अंतरिक्ष यात्री से पता चला कि वह आगे पढ़ें तो अंतरिक्ष में जा सकती हैं। फिर क्या, उन्होंने लगन के साथ पढ़ाई की और अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली पहली महिला बनी। चलिए आगे देखते हैं। अगला लेसन है खत्म हो जाए तो। आज हम अहमदाबाद से लगभग 18 किलोमीटर दूर अडालज की बावड़ी को देखने जा रहे हैं। चलिए यहाँ जो जो मेन मेन पॉइंट है वही हमें देखना है। अपने इलाके के आसपास के हाईवे राजमार्ग के उदाहरण देकर इस बारे में बच्चों की समझ बनाई जा सकती है। वाहनों से होने वाले शोर और धुएं के प्रभाव पर चर्चा बच्चों के अनुभव सुनकर करें। कक्षा में सड़क पर चलने के नियमों की चर्चा करवाना चाहिए। तो अपने इलाके के आसपास के हाईवे राजमार्ग का उदाहरण देकर हमें बच्चों को समझ बनाना चाहिए कि वाहनों से होने वाले शोर और धुएं प्रभाव पर हमें बच्चों के साथ चर्चा करना चाहिए और अनुभव से सुनकर करना चाहिए, ताकि कक्षा में सड़क पर चलने वाले नियमों पर हमें बच्चों से चर्चा करवानी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
पाठ में आम बोलचाल की भाषा में तेल शब्द का प्रयोग पेट्रोल, डीजल और खनिज तेल के लिए किया गया है। बच्चों को इस पर चर्चा करें कि ज़मीन के नीचे से निकलने वाले खनिज क्या-क्या हो सकते हैं। तो पाठ में आम बोलचाल की भाषा में तेल शब्द का प्रयोग डीजल, पेट्रोल, खनिज तेल के लिए किया गया है। बच्चों को इस पर हमें चर्चा करवानी चाहिए कि ज़मीन के नीचे से निकलने वाले खनिज को क्या-क्या हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेल का भंडारण सीमित है, इसे अपने बच्चों के लिए बचाएं, हर बूंद से अधिक लाभ लें, गाड़ी रोकें तो इंजन बंद करें। यहाँ से बताया गया है कि पेट्रोल की महंगाई को देखते हुए पेट्रोल के आप करिए, तेल का भंडारण सीमित समय है, इसे अपने बच्चों के लिए बचाएं, हर बूंद को अधिक लाभ लें, गाड़ी रोके तो इंजन बंद कर दें। ये तो दो तेरह सात दो हज़ार सत्रह का दिनांक का दाम दिया गया है, लेकिन अभी तो आप लोगों को पता ही होगा पेट्रोल इकहत्तर से पचहत्तर के बीच चल रहा है। चलिए आगे देखते हैं। सूरज की किरणों का इस्तेमाल और किस किस काम में होता है, इस पर हमें बच्चों से चर्चा करनी चाहिए। ऊर्जा की अवधारणा इस उम्र के लिए अमूर्त है, पर बच्चे इसे ताकत, शक्ति आदि कहकर इसके बारे में सोचना शुरू करें। सीमित भंडार किसका और क्यों है, इस पर सोचो और कक्षा में हमें चर्चा करवानी चाहिए। तो सूरज की किरणों का इस्तेमाल और किस किस काम में होता है, इस पर हमें बच्चों से चर्चा करनी चाहिए। ऊर्जा की अवधारणा इस उम्र के लिए अमूर्त होती है, पर भी हमें बच्चों को इसे ताकत, शक्ति आदि कहकर इसके बारे में सोचना शुरू करवाना चाहिए। सीमित भंडार किसका और क्यों है, इस पर भी सोचने के लिए बच्चों को चर्चा करवानी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जमीन से खजाना, यह पता लगाना आसान नहीं था कि ज़मीन के अंदर गहराई में तेल कहाँ मौजूद है। वैज्ञानिक खास तरीकों और मशीनों से यह समझते हैं और अंदाज़ा लगाते हैं, फिर गहराई तक पाइप और मशीनें डालकर तेल ऊपर खींचा जाता है। निकाला गया तेल गहरे गाढ़े रंग बदबूदार होता है। इसमें घुली मिली और छुपी होती हैं, इसमें घुली मिली और छुपी होती बहुत सारी चीज़ें। इन चीज़ों को अलग-अलग और साफ करने के लिए तेल को रिफाइनरी में भेजा जाता है। क्या तुमने कभी रिफाइनरी के बारे में सुना है? इसी तेल में हमें मिलता है, इसी से तेल, इसी तेल से हमें मिलता है kerosene, diesel, petrol, engine oil, हवाई जहाज़ के लिए ईंधन, जानते हो एलपीजी, खाना पकाने की गैस, मोम, कोलतार और ग्रीस भी इसी से मिलते हैं। प्लास्टिक और पेंट को बनाने के लिए भी तेल का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ से CTET में हर बार प्रश्न पूछा जाता है कि तेल कैसा होता है, तो तेल का रंग कैसा होता है? तेल का रंग गाढ़ा बदबूदार होता है। इसमें घुली मिली छुपी बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। इन चीज़ों को अलग करने के लिए, साफ करने के लिए तेल को रिफाइनरी में भेजा जाता है। क्या तुमने कभी रिफाइनरी के बारे में सुना है? इसी तेल से हमें मिलता है kerosene, diesel, petrol, engine oil, हवाई जहाज़ के लिए ईंधन। जानते हो एलपीजी, खाना पकाने की गैस और मोम, कोलतार और ग्रीस भी इसी से मिलती है। प्लास्टिक और पेंट बनाने के लिए तेल का इस्तेमाल भी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सड़कों पर वाहनों से बढ़ती संख्या को कम करने के लिए विकल्प तक विकल्प की तथा इससे जुड़ी खबर पर हमें चर्चा करनी चाहिए। तो सड़कों पर वाहनों की बढ़ती संख्या को कम करने के लिए विकल्पों की तथा इससे जुड़ी खबर पर हमें बच्चों से चर्चा करनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है, कक्षा में पोस्टर पर खुलकर चर्चा की जानी अच्छी रहेगी। इस बातचीत से बच्चों में यह समझ पैदा होगी कि पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, एलपीजी आदि ज़मीन के अंदर से निकलने वाले खनिज के रूप में है। इन सभी को हमारे जीवन में अलग अलग जगह उपयोग होता है। इस बारे में उनके अनुभव सुनने से पोस्टर पर उनकी समझ अच्छी बनेगी। तो कक्षा में पोस्टर पर खुलकर चर्चा की जानी अच्छा रहेगा। इसे बातचीत से बच्चों में यह समझ पैदा होगी कि पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, एलपीजी आदि सभी ज़मीन के अंदर से निकलने वाले खनिज के रूप में है। इन सभी का हमारे जीवन में अलग अलग जगह उपयोग होता है। इस बारे में उनके अनुभव सुनने से पोस्टर पर उनकी समझ अच्छी बनेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लेसन है बसेरा ऊंचाई पर। चलिए देखते हैं। मैं हूं गौरव जानी और यह लोनर मेरी सबसे बढ़िया साथी है। मेरी मोटरसाइकिल, अंग्रेजी में लोनर का अर्थ होता है अकेले रहने वाला। तो यहाँ मेन मेन जो पॉइंट है उसे देखें। मुंबई से दिल्ली तक का सफ़र कितने किलोमीटर है? तो मुंबई से दिल्ली से चौदह सौ किलोमीटर का रास्ता है। चलिए आगे देखते हैं। ठंडा रेगिस्तान। आखिरकार मैं और लोनर लेह पहुंच ही गए। अजय अनूठा था। यह इलाका सूखा, समतल और ठंडा रेगिस्तान है। लद्दाख में बहुत ही कम बारिश होती है। यहाँ दूर दूर तक दिखते थे बर्फ से ढके पहाड़ और सूखा ठंडा मैदान। लेह शहर की एक शांत गली में सफ़ेद पत्थर के सुंदर मजबूत घरों को देखा। थोड़ा आगे बढ़ा तो कुछ बच्चे झूले झूले यानी स्वागत स्वागत चिल्लाते हैं। तो वहाँ पे झूले झूले बोला जाता है, जिसको अर्थ होता है स्वागत स्वागत। मेरा पीछा करने लगे। वह लोनर को देखकर बहुत हैरान थे। सभी मुझे अपने घर ले जाना चाहते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसका घर दो मंजिलों का था। पत्थरों को काटकर एक के ऊपर एक रखकर बना था। उन पर मिट्टी और चूने की पुताई की हुई थी। अंदर से घर छप्पर जैसा लग रहा था। घर हर तरफ घास फूस पड़ी हुई थी। तासी मुझे लकड़ी की सीढ़ियों से पहली मंजिल पर ले गया। उसने बताया कि वह उसका परिवार ऊपर की मंजिल पर रहते हैं और नीचे की मंजिल पर जानवरों के रहने के जगह थी और ज़रूरत का सामान इकट्ठा करके रखते थे। सर्दी के दिनों में अक्सर इनका परिवार भी नीचे मंजिल में जानवरों के पास ही रहता। नीचे की मंजिल में कोई खिड़की भी नहीं थी। छत को मजबूत बनाने के लिए पेड़ों और मोटे तने का इस्तेमाल किए हुए थे। तासी ने बताया कि छत उनके घर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। या गर्मियों की तेज़ धूप में ही बहुत सारी फल सब्जियां सुखा ली जाती हैं। ये ठंडे दिनों में इस्तेमाल होती है। जब फल सब्जी नहीं मिल पाते, सोचो या किन महीनों में होता होगा और क्यों। यह समझने में देर नहीं लगी कि मोटी मोटी दीवारें, लकड़ी के फर्श और लकड़ी की छत ही ठंड से बचाते होंगे। तो यहाँ से जो मेन मेन आया ठंडा रेगिस्तान से ले, तो यहाँ से इनका घर के बारे में बताया गया। इनका घर दो मंजिलों का होता है। पत्थरों को काट कर एक के ऊपर एक रखकर बनाया जाता है। उन पर मिट्टी और चूने से पुताई की जाती है। अंदर से घर छप्पर जैसा लग रहा था। हर तरफ घास फूस पड़ी हुई थी। लकड़ी की सीढ़ियाँ होती हैं। पहली मंजिल पर ले गया, उसने बताया कि वह उसका परिवार ऊपर की मंजिल पर। यहाँ पे दो मंजिलें इमारत होती है। पहले मंजिल पर जानवर रखे जाते हैं और सामान रखा जाता है। ऊपर मंजिल पर आदमी लोग रहते हैं। सर्दी के दिनों में अक्सर इनका परिवार भी नीचे की मंजिल में जानवरों के पास ही रहता है। नीचे मंजिल में कोई खिड़की भी नहीं होती है। छत को मजबूत बनाने के लिए पेड़ों के मोटे मोटे तने इस्तेमाल किए जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब मैं चांगथांग इलाके की ओर बढ़ रहा था। लगभग 500 मीटर की ऊंचाई पर बना यह मैदानी इलाका बिल्कुल सुनसान पथरीला था। इतनी ऊंचाई पर सांस लेने में भी मुश्किल हो रही थी। मेरे सिर में बहुत दर्द होने लगा और बहुत कमजोरी महसूस होने लगी। फिर धीरे धीरे ऐसी हवा से सांस लेने की आदत सी पड़ गई थी। चलिए आगे देखते हैं, चांगथांग के बारे में देखते हैं। तो चांगथांग के बारे में बताया गया है। वहाँ मैं मिला नामग्याल से, उन्हीं से मुझे चांगपा के बारे में पता चला। इतने बड़े इलाके में सिर्फ पाँच हज़ार लोग। तो पहला प्रश्न CTET में यहाँ बार बार पूछा जाता है चांगपा में कितने लोग रहते हैं? पाँच हज़ार। चांगपा एक को घुमंतु लोग भी कहा जाता है, जो हमेशा एक ही जगह पर नहीं रहते हैं। अपनी भेड़ बकरियों के झुंड से लेकर पहाड़ों के हरे भरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। इन्हीं जानवरों में इन्हें अपनी ज़रूरत का सामान मिल जाता है। दूध, मांस, टेंट के लिए चमड़ा, स्वेटर और कोट के लिए ऊन आदि भेड़ बकरियों ही इनकी सबसे बड़ी पूंजी है। जितनी भेड़ बकरियां उतना ही ऊंचा परिवार का स्तर होता है। चांगपा खास तरह की बकरियां पालते हैं जिनके बालों से दुनिया की मशहूर पश्मीना शाल बनाई जाती है। यह भी प्रश्न में पूछा जाता है कि पश्मीना शाल कहाँ बनाई जाती है? चांगथांग के लोग बनाते हैं। चलिए आगे देते हैं। इन बकरियों के बाल भी उतने ही ज़्यादा नरम होंगे जितनी चांगपा इतने मुश्किल हालात में इतनी ऊंचाई पर रहना पसंद करते हैं। यही है इनकी ज़िंदगी।
ये लोग अपना पूरा घर और सामान घोड़ों और याक पर लाद कर घूमते हैं। जब आगे बढ़ना हो तो ये सिर्फ ढाई घंटे में अपना डेरा समेट कर निकल पड़ते हैं। जहाँ ठहरना हो वहाँ कुछ ही देर में अपने टेंट गाड़ लेते हैं और तैयार हो जाते हैं इनका घर। आपका स्वागत है कहते हुए नागमाल मुझे बहुत बड़े तिकोने टेंट में ले गया। ये अपने टेंटों को रेबो कहते हैं। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है ये अपने टेंटों को क्या कहते हैं, तो ये अपने टेंटों को रेबो कहते हैं। याक के बालों से बुनाई करके चांगपा पट्टियाँ बनाई जाती हैं जिन्हें सिल कर जोड़ लेते हैं। ये बहुत मजबूत होते हैं और गर्म भी, मैंने देखा है। तो चांगपा की भाषा में चांगफांग का मतलब ऐसी जगह जहाँ बहुत कम लोग रहते हैं। बच्चों के विभिन्न भाषाओं में भी ऐसे शब्द, क्या इस पर चर्चा हो सकती है? ऊंचाई पर जाने से हवा में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती जाती है। ऑक्सीजन क्या है इस समझ की समीक्षा नहीं की जा रही है। बच्चों को बस कुछ अंदाज़ा हो कि ऊंचाई पर सांस लेना मुश्किल होता है। पहाड़ों पर चढ़ने वाले कई बार ऑक्सीजन सिलेंडर भी ले जाते हैं। बच्चे फिर उन इलाकों में रहने वाले लोगों के प्रति संवेदनशील होंगे। उनकी यह समझ भी बनेगी कि रोजी रोटी के लिए लोगों को किस किस तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। चलिए, तो यहाँ से आपने चांगफांग जाति के बारे में जाना कि इतने ये चांगपा लोग पाँच हज़ार लोग रहते हैं। इनको घुमंतु लोग भी कहा जाता है। हमेशा एक ही जगह पर नहीं रहते हैं। अपनी भेड़ बकरियों को झुंड को लेकर पहाड़ों से हरे भरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। इन्हीं जानवरों से इन्हें अपना ज़रूरत का सारा सामान मिल जाता है। दूध, मांस, टेंट के लिए चमड़ा, स्वेटर, कोट के लिए ऊन आदि। भेड़ बकरियां ही इनकी सबसे ऊंची पूंजी होती हैं। जितनी बड़े जितनी भेड़ बकरियां उतने ही उनका ऊंचा परिवार होता है। चांगपा खास तरह की बकरियां पालते हैं जिनके बालों से दूसरी दुनिया की मशहूर पश्मीना ऊन बनती है। जितनी ठंडी और ऊंची जगह होगी उन बकरियों के बाल भी उतने ज़्यादा नरम होंगे। इसलिए चांगपा इतने मुश्किल हालात में भी इतनी ऊंचाई पर रहना पसंद करते हैं। यही है इनकी ज़िंदगी। ये लोग अपना पूरा घर और सामान घोड़ों और याक पर लाद कर घूमते रहते हैं। जब लोग जब आगे बढ़ना हो तो ये सिर्फ ढाई घंटे में अपना डेरा समेट कर निकल पड़ते हैं। जहाँ ठहरना हो वहाँ कुछ ही देर में अपना टेंट गाड़ लेते हैं। आपका स्वागत है कहते हुए नामयाल मुझे बहुत बड़े तिकोने टेंट में, ये लोग अपने टेंट को रेबो कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। दुनिया में पस मशहूर पश्मीना साल। अब पश्मीना साल के बारे में जानते हैं, जहाँ से CTET में हर बार हर शिफ्ट में प्रश्न बनता है। माना जाता है कि पश्मीना साल से छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है। तो पहला प्रश्न यह बनता है पश्मीना साल से कितने स्वेटरों की गर्मी होती है? छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है। इतनी गर्म पर मोटी बिल्कुल नहीं होती। यही पश्मीना बनता है। पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल जो लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह सकती हैं, जहां सर्दियों में तापमान जीरो सेंटीग्रेड से लेकर माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। इतनी सर्दी से बचने के लिए बकरियों के शरीर में बहुत ही बारीक और नरम बाल उग जाते हैं।
जो गर्मियों में झड़ जाते हैं। ये बाल बहुत ही पतले होते हैं, इतने पतले कि बकरियों के छः बाल मिलाकर तुम्हारे सिर के एक बाल की मोटाई के बराबर होंगे। इसलिए पश्मीना सालों को मशीनों द्वारा नहीं बुना जा सकता। इनको बुनाई हाथों से करने के लिए खास बुनकर होते हैं। अगर एक बुनकर ढाई सौ घंटे बुनाई करे तब जाकर एक साधारण पश्मीना साल बनती है। तो यहाँ से भी प्रश्न बुना जाता है, पश्मीना साल बनाने में कितना समय लगता है? तो ढाई घंटे लगते हैं। इतनी मेहनत सोचो, अगर डिजाइन वाली साल बननी हो तो कितना समय दिन लगेंगे। चलिए आगे देखते हैं। पट्टियाँ नौ डंडियों के सहारे ज़मीन में बंधी होती हैं। टेंट लगाने में पहले ज़मीन में दो फुट गहरा गड्ढा खोदते हैं, फिर गड्ढे के आसपास की ऊंची पर ज़मीन पर टेंट लगाते हैं। टेंट में घुसने पर मैंने पाया कि वह खूब ऊंचा था और मैं आराम से सीधा खड़ा हो सकता था। अपने टेंट में से मैंने ऐसा नहीं कर पाता, अपने टेंट में ऐसा नहीं कर पाता। रेबो अंदर से मेरे मुंबई वाले फ्लैट के कमरे जितना बड़ा था। दो लकड़ी के बड़े डंडों के सहारे खड़ा था। रेबो के बीचों बीच एक खुला छेद था जहां से चूल्हे और धुआं बाहर जा सके। नाम नाम गयाल ने बताया कि इनके टेंट का डिज़ाइन एक हज़ार साल से भी पुराना है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है इनके टेंट का डिज़ाइन कितना पुराना है, एक हज़ार साल पुराना है। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, इन्होंने बांस खड़ा करके टेंट को अपना बनाया पाया है। सर्दियों में यहाँ का तापमान शून्य से कई डिग्री नीचे चला जाता है और हवा भी बहुत तेज़ चलती है। बच्चों से इस बारे में चर्चा करना अच्छा होगा कि अलग अलग जगहों पर कैसे अलग अलग तरह के घर होते हैं। एक ही जगह पर भी तरह तरह के घर होते हैं। इसके कारणों, मौसम, ज़रूरत, पैसा और वहाँ मिलने वाले सामान, मिट्टी, पत्थर, लकड़ी आदि पर भी बातचीत की जाए। चलिए आगे देखते हैं। एक घंटे में सत्तर किलोमीटर की गति से हवा चलती है। अगर सोचो अपने गांव में बस अपने गांव से से बस में बैठे और इस गति से चलें तो तुम एक घंटे में कहाँ पहुँच जाओगे। रेबो के पास ही भेड़ बकरियों को रखने के लिए एक जगह बनाई जाती है जिसे चांगपा लोग लेखा कहते हैं। लेखा की दीवारें पत्थर और चट्टानों को एक दूसरे से रख कर बनाते हैं। घर परिवार अपने जानवर को झुंड में पहचान के लिए खास निशान बनाते हैं। रोज सुबह झुंड का झुंड को लेखा से बाहर निकाल कर गिन कर चराने ले जाते हैं और ये काम औरतों और जवान लड़कियों को रोज का काम होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तापमान को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में लिखते हैं। बस इतना जानकर बच्चे खबरों में ढूंढकर पहचाने कि सर्दी गर्मी से इसका कैसा संबंध है। इसी तरह से कुछ नए शहरों के नाम देखने की उत्सुकता बनेगी जहां का तापमान शून्य से कम तक चला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने सफ़र की शुरुआत पर निकलने से पहले मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि एक राज्य में मुझे इतनी तरह के घर और लोगों के रहन सहन के तरीकों को देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं श्रीनगर के। श्रीनगर में अनुभव था कि पानी पर रहने का। इन इलाकों में घर भी ऐसे खास थे जहां मौसम के अनुकूल यात्री डल झील में शिकार में घूमने का मज़ा उठाते हैं।
फिर आगे बढ़ने पर समय आ गया। इस बार जम्मू शहर से होते हुए मैं जाना था। चलिए आगे देखते हैं। क्या पहचान सकते हो यह चित्र किसका है? कश्मीर के हर गली में कूचे में दिखती है एक बेकरी। कश्मीर लोग अपने खाने के लिए रोटी घर में नहीं बनाते, इस मकान दुकान या बेकरी से खरीदते हैं। श्रीनगर के घर के बारे में एक नज़र देखते हैं। श्रीनगर से में बाहर से आए tourist how, tourist house boat में रहते हैं। हाउस बोट अस्सी फुट तक लंबे होते हैं और बीच में इनकी चौड़ाई आठ नौ फुट तक होती है। तो श्रीनगर में बाहर से आए हुए टूरिस्ट की हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट अस्सी फुट तक लंबे होते हैं और बीच से इनकी चौड़ाई आठ नौ फुट तक होती है। बोट की तरह बने लकड़ी के डोंगे पानी में तैरते रहते हैं। बोट ही की तरह बने लकड़ी के डोंगे पानी में तैरते रहते हैं। श्रीनगर की डल लेक और झेलम नदी में इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं। मकान की तरह इस डोंगे में भी अलग अलग कमरे होते हैं। हाउस बोट पर कई बड़े घरों के अंदर की छत पर लकड़ी की सुंदर नक्काशी होती है। इसे एक खास डिजाइन खत्म बंद है जो जिक्सा पजल जैसी दिखती है। तो हाउस बोट पर एक खास तरह की डिजाइन होती है जिसे हम खास डिजाइन खत्म बंद कहते हैं, जो जिक्सा पजल जैसी होती है। पत्थरों को काटकर एक के ऊपर एक रखकर बनाए गए घर कश्मीर के गांव में दिखते हैं। पत्थरों के ऊपर मिट्टी की पुताई की जाती है और लकड़ी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इन घरों की छत ढलवा होती है। यहाँ के पुराने घरों की खासियत यह है कि यह जालीदार खिड़कियाँ बाहर की ओर उभरी होती हैं, इन्हें डब कहते हैं। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, यहाँ के पुराने घरों की खासियत यह होती है जालीदार खिड़कियाँ ये बाहर की ओर उभरी होती हैं, इन्हें हम डब कहते हैं। इनमें बैठकर बाहर का नज़ारा बढ़िया दिखता है। यहाँ के पुराने घरों की खासियत पत्थर, ईंट और लकड़ी को मिलाकर बनाना है। घरों के दरवाजे, खिड़कियाँ और डिजाइनदार मेहराब बने होते हैं, जैसा कि फिगर में दिखाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। आज के सेशन के अंतर्गत मैंने NCERT EVS class fifth के चैप्टर 11, 12, 13 को कवर किया, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास थी CTET के लिए एवं बिहार शिक्षक भर्ती के लिए। तो अगर आप CTET की प्रॉपर तरीके से एवं बिहार शिक्षक भर्ती की प्रॉपर तरीके से NCERT की संपूर्ण निचोड़ से पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पर प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज क्लासेस चलाई जा रही हैं। मैं NCERT EVS class fifth के चैप्टर को कवर कर रहा हूं। इससे पहले मैंने क्लास थर्ड और फोर्थ NCERT EVS cover कर लिया है। वहीं विपुल सर के द्वारा एसएसटी की क्लासेस स्टार्ट कर दी गई हैं, जिसके अंतर्गत NCERT class सिक्स की जियोग्राफी खत्म हो गई है एवं हिस्ट्री की पहली क्लासेस कल से स्टार्ट हो जाएंगी। विपुल सर की तबीयत थोड़ा ख़राब होने के कारण एक दो दिन से क्लासेस नहीं चल पा रही हैं। कल शाम से प्रॉपर तरीके से फिर से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।